मैं अमरेंद कुमार यादब पुर्वांचल के छोटे से जिले वैसाली से बिलोंग करता हूँ मैं डूसू में जुएंट सेकर्टी की कोश पे कंटेस्ट कर रहा था आज SPM कोलेज के बाहर जब मैं SPM से अपना केमपेनिंग पूरा करके लोटा बाहर हमारे सातियों पर हमला किया गया मुझे पर हमला किया गया हमारी गारिया तोड़ दी गए मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि हजार किलोमेटर दूर से आकर जब हम यहां पढ़ाई करने के लिए आ सकते हैं तो हम इतनी मजबूती रखते हैं कि हम यहां पर अपने आप को इस्टेबलीश कर सके बाब्जूद इसके पूरे देश से दिली भी जाले में बच्चे पढ़ने आते हैं मगर हमारा रिपरजेंटेशन कहा है प्रवानचल की सबसे ज़ादा संख्या होने के बाद भी हमें किसी बरी पारटी दोड़ा रिपरजेंटेशन नहीं दिया जाता है बल्कि अगर हम अपना रिपरजेंटेशन के लिए आगे निकलते हैं तो हम पर हमले कराये जाते हमें डराया जाता है धमकाया जाता है। मैं आप सभी को हाज और कर रिक्वेश्ट करता हूं, कि मैं इन लोगों से डढ़ने वाला नहीं हूं, हमारी team इन से डढ़ने वाली नहीं है। आप के जितने भी धम है आप लगालो हम न या दिकार नहीं है कि वो दिली भी स्विध्याले में चुनाओ लर सके, मैं दिली भी स्विध्याले के हर एक आम छातर से निवेधन करना चाहता हूँ कि इन गुंडागर्दी से बचे और जो भी एक गुंडागर्दी कर रहें उनको सबक सीखा है, मैं नहीं जानता वो लोग कौन थे, वो लोग अन्नों थे, वो सबके मुँपे मास्क था, कहीं न कहीं सब मुँपे कुछ नो कुछ बांध कर आए थे, उनकी पहजान तो हमने नहीं किये, मगर जो भी आराजक तत्व दे, मैं आप लोग से अपील करना चाहता हूँ कि यह जो बरी संगठने है, जो हमें रिप्रेजेंटेशन नहीं दे रहे, उल्टे हमें दणा रहे, धमका रहे हैं, उनसे धूरी बनाए और हमारी आम चात्रों की मजबूती को करो. चात्र नेता की आप भीती सुनिये, कल शाम साथ बजे, एबीपी लाइब पर.